दुनिया का सात्वा अजूबा प्यार की निश्वानी और अद्वुत कलाकारी लोगों के मन में ताज महल की यही च्छाप बैथी हुए 1632 में मुगल श्वासर श्वाजा ने अपनी बेगम मुम्ताज की निधन के बाद इसे बनवाना शुरू किया था हब दो बचपन से यही पढ़ते आ रहे हैं लेकिन अब जो बात हैं ताज महल को लेकर की जा रही हैं वह सीधे सीधे किताबों में लिखी हुई बातों को चुनोर्ती देती हैं नमस्कार नैश्नल खबर का हाई वोल्टेज प्रोग्राम देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ भार्ती बगेर ताज महल और उसके नीचे बने 22 कमरों से जुड़ा वो राज आखिर क्या है जिसे जानने के लिए देश भर में फिर से बहस शड़ कई है चलिए आपको सबसे पहले बताती हैं कि यह पूरा विवात क्या है और यह शुरू कब हुआ कई पत्रकारों का कहना है कि ताज महल वाली जगय पर एक शिव मंदिर हुआ करता था जिसे तेजो महल या तेजो महाले कहा जाता था इतिहास कार दावा करते हैं कि शुहाजा ने महादेव के मंदिर को तोड़ कर उसकी जगय ताज महल बनवा दिया बस इसी को लेकर भाजपानेता डॉक्तर रजनीश सिंग ने इलहाबाद हाई कोड की लखनु बेंच में एक याचिका दायर की इस याचिका में मांग की गई कि ताज महल के ठीक नीचे बने 22 कमरों को खोला जाए ताकि यह पता चल सके कि उन कमरों में देवी देवताओं की मूर्तियां और शिवाले हैं या नहीं उनीस सो साथ से सत्तर की दशक में ताज महल पर एक मराथी किताब लिखी गई जिसका नाम था ताज महल दर ट्रू स्टोरी और इसे लिखा था पी एन ओकने उन्होंने अपनी किताब में कहा था कि ताज महल वास्तम में तेजो महाले हैं जिसका निर्माड ग्यारा सुपच में किया गया था उनके मुताबिक तब वहां पर एक शिव मंदिर हुआ करता था ओक के मुताबिक मुगलों के भारत आने से पहले ही आगरा में एक भव्यसमारक मौजूद था इस किताब में राजमान सिंग के पोते ज्वैसिंग का भी चिक्र था जिनके हवाले से ताज मह में गनेश कमल के फूल और सर्प के आकार की कई आक्रिटियां दिखाई देने का दावा किया गया हाला कि पीन ओक के तस्थ्यों और सवालों को पोर्ट ने कभी मानिता नहीं दी साल 2000 में सुप्रिम पोर्ट ने पीन ओक की उस मांग को खालिज कर दिया था जिसमें वह के 22 कमरों का राज क्या है दावा किया जाता है कि ताज महल में मुख्य मकबरे और चमे्नी फर्ष के नीचे 22 कमरे बने भूए हैं जिन्हें बंद कर दिया गया है यह कमरे मुगलकाल से बंद हैं आखरी बार इन कमरों को 1934 में खोला गया था तब यहां केवर निदेक्षन क किया गया था बस इस तभी से यह 22 कमरे एक पसेली बन कर रह गए हैं इसी विवाग के बीच भार्तिय पुरातत्व सरविक्ष्वर विभाग यानी ASI ने कमरों की तस्वीरों को सार्वजनिक कर दिया है यह तस्वीर है जन्वरी 2022 की जिने ASI ने अपनी साइट पर शेयर किया है इन तस्वीरों को साजह करने का जो मकसद है वो कमरे को लेकर फेलाई जा रही अफ़वाओं को रोकना है इन तस्वीरों में कहीं पर भी देवी देवताओं की मूर्टिया नजर नहीं आती है उधर हाइपोर्ट ने भी कमरे को खोलने की मांग पर सुनवाई के दोरान याचिका करता को कड़ी फटकार लगाते हुए याचिका खारेज कर दी यहां कई सवाल खड़े हो रहे हैं ताज महल या तेजो महाल है क्या सच में ये भगवान शिमका मंदे था ताज महल के कारीगरों के वनसच क्या आप कहते हैं क्या वाकई में ताज महल के बंद कमरों में बंद हैं कई राज जब से ताज महल के बंद कमरों को खोलने के लिए याचिका डाली गई है तब से फिर इससे जुड़े तथे भी सामने आने लगे हैं इस त्यार के प्रतीक को बनाने वाले कारीगर तो अब जिन्दा नहीं है लेकिन उनके वन्शच जरूर मौजूद है जो बता सकते हैं कि ताज महल का सच आखिर क्या है ताज महल को बनाने वाले कारीगरों के जन्वरेशन के जो लोग है वो आज भी आगरा में ही रहते हैं उनमें से एक है हाजी ताहिरुद्दीन, कहा जाता है कि इनका नाता ताज महल के कारीगरों से ही है, अब यह पत्थर पर हाथ के काम की नकाशी करते हैं 80 साल के ताहिरुद्दीन ने मीदिया चैनलों से बात करते हुए कहा कई बड़े खुला से किये हैं, वह ताज महल के कई साल तक गाइड भी रहे हैं, ताहिरुद्दीन कहते हैं कि इन दिनों चर्चा में रहने वाले ताज महल के 22 कमरे कबर के नीचे बने हैं, अभी ASI इन कमर को स्टोरेज की तरह स्टमाल करता है, पहले तो ये कमरे जूते चपल रखने के काम आते थे, लेकिन फिर भीड भड़ने लगी तो इन्हें बंद कर दिया गया, ASI बीच बीच में कमरों को खुल कर इनकी सफाई कराती रहती है, ताहिरुद्दीन ने बताया कि यह सच है, कि ताज महल कूओं पर बना है, कूओं के पानी से संगमर्मर ठंडा रहता है, और उसे जोडने के लिए जो चूना इस्तेमाल किया गया है, वहें भी मजबूत होता है, कूओं आपस में जुडे हैं, कूओं का पानी ओवर्फ्लो भी नहीं होता है, और पास की यमना से कूओं का दावा है कि उन्होंने ताज महल को पूरा देखा है कभी उन 22 कमरों को खोला नहीं कया डॉक्टर भानु परताप सिंग के मताबिक 1931 में कुछ अंग्रेजों ने वह कमरे देखे ऐसा मैंने सुना है ASI कोई खत्रा मोल नहीं लेना चाता इसलिए इन कमरों को नहीं खोलता ताज महल पहले खोला गया था तब वहां कमरे और ट्वाइलिट बने थे डॉक्टर भानु परताप सिंग का दावा है कि ताज महल में हिंदू चिन्न मिलते हैं कहते हैं चारों और परिक्रमा पत्थ बना है जो केवल मंदिरों में होता है ऐसा लगता है कि दीवारों से कमरों को बंद किया गया है एसाई वहां उत्खनन कर सकता है ताज महल में राम मोहन जैसे नाम खुदे हुए मिलते हैं कोड कमिशनर की देखरेक में सर्वे होना चाहिए मतलब ताज महल से जुड़ा अभी बहुत कुछ ऐसा है जिससे दुनिया अंज़ान है सोचिये दुनिया का सात्वा अजुबा है तब भी लोग अभी तक इसके बारे में नहीं जानते हैं और जितना जानते हैं वहे भी सच है या सिर्फ एक कहानी भर है इसको लेकर भी कुछ नहीं कहा जा सकता वैसे आपका ताज महल से जुड़े हुए विवात को लेकर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और जौनकारी से भरे ऐसे तमाम वीडियो यूँ ही नेशनल खबर के हाई वोल्टेस प्रोग्राम में देखते रहें तो फिलाल कले इतना ही मुझे दीजिये इजाजत धन्यवाद